नमस्कार दोस्तों, ASV Knowledge की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, बेशक भारत का AMCA अपनी टाइमलाइन से काफ़ी पीछे चल रहा है, लेकिन इस बात में भी कोई शक नहीं है कि पूरे एशिया में AMCA से ज़्यादा पावरफुल फाइटर जेट और दूसरा नहीं होगा। और AMCA जब तैयार होगा तो फिर भारत से पंगा लेने की हिम्मत कोई नहीं कर पाएगा। लेकिन ये सिर्फ एयरफोर्स के मामले में होगा, Indian Navy के लिए नहीं, क्योंकि भारत कितनी ही संख्या में AMCA को तैयार क्यों ना कर ले, फिर भी भारत का AMCA Indian Navy में कभी भी शामिल नहीं हो पाएगा। जी हाँ, एक तरफ हमारा दुश्मन देश चाइना है जो कि एक से ज़्यादा तरह के फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट बनाकर अपनी नेवी और एयरफोर्स दोनों में शामिल कर चुका है, और हम एक लिमिटेड टाइम फ्रेम में रहकर भी अपनी डिफेंस फोर्सेस को पूरी तरह से एक फाइटर जेट भी डिलीवर नहीं कर पा रहे। अब पूरी खबर क्या है वो जानने से पहले प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर लीजिए ताकि हमें आपके लिए और भी ऐसी ही वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता रहे। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हो कि भारत का AMCA फाइटर जेट एक फिफ्थ जनरेशन का फाइटर जेट होने वाला है, जो कि स्टेल्थ होने के साथ साथ कई तरह की एडवांस टेक्नोलॉजी से लैस होगा, जैसे कि इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम और क्रूज कंट्रोल सिस्टम होगा। साथ ही AMCA में लेजर पोर्ट के साथ साथ कई तरह के एडवांस वेपन्स और कई तरह के सेंसर्स का इस्तेमाल किया जाएगा, जो कि दुश्मन देश के फाइटर जेट को सैकड़ों किलोमीटर की दूरी से न सिर्फ ढूंढ लेंगे बल्कि मारकर भी गिरा सकते हैं। AMCA में एडवांस वेपनरी सिस्टम के तौर पर air to air, air to ground, beyond visual range missile के साथ साथ एडवांस गाइडेड म्यूटेशन का यूज भी किया जाएगा। भारत का AMCA कितना खतरनाक होगा उसका अंदाजा आप लोग इसी बात से लगाइए कि इसका रडार सिग्नेचर इतना हद तक कम होगा कि ये चाइना में घुसकर सैकड़ों किलोमीटर बीजिंग के ऊपर से उड़कर वापस भी आ जाएगा और चाइना को पता भी नहीं चलेगा। इतना ही नहीं, AMCA की पेलोड कैपेसिटी पैंसठ सौ किलो तक की होगी। इसकी टॉप स्पीड 2600 किलोमीटर पर आवर और कॉम्बैट रेंज 1650 किलोमीटर तक की होगी। और इन तीनों ही मामलों में अमेरिका का एफ थर्टी फाइव भी AMCA से काफी पीछे रह जाता है। लेकिन इतना सब कुछ होने के बाद भी Indian Navy के लिए AMCA का naval variant नहीं बल्कि TEDBF नाम का एक अलग फाइटर जेट बनाया जा रहा है, जो कि फिफ्थ जनरेशन नहीं बल्कि फोर पॉइंट फिफ्थ जनरेशन का एयरक्राफ्ट है। दरअसल हाल ही में एक ऐसी रिपोर्ट निकलकर सामने आई है जिसमें ये बताया गया है कि AMCA फाइटर जेट की शुरुआत में Indian Navy के लिए AMCA का एक naval variant जिसका नाम AMCA एन था वो बनाया जा रहा था, लेकिन कुछ ही सालों के अंदर ADA यानी कि एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी को ये प्रोजेक्ट बंद करना पड़ा। और इस कदम के पीछे ADA ने जो कारण बताया है वो काफी हैरान कर देने वाला है। दरअसल हाल ही में ADA के ऑफिसर ने AMCA के naval variant के ऊपर खुलासा करते हुए ये बताया है कि जब AMCA प्रोजेक्ट की शुरुआत की गई थी तो Indian Navy ने भी AMCA में अपना इंटरेस्ट शो किया था, जिसके बाद ADA की तरफ से Indian Navy को AMCA के naval variant का डिजाइन दिखाया गया। लेकिन डिजाइन रिव्यू के दौरान ADA को AMCA एन में कई सारी कमियां नजर आई, जिसके बाद उन्होंने तुरंत इंडियन एयरफोर्स को रिपोर्ट भेजी जिसमें ADA ने बताया कि AMCA के डिज़ाइन को अभी भी हार्ड डिज़ाइन मॉडिफिकेशन से गुजरना होगा, क्योंकि AMCA को जब वॉरशिप पर लैंड कराया जाएगा तो इसमें बार बार डेक लैंडिंग हो सकती है, जिसकी वजह से AMCA एन की स्टेल्थ कोटिंग को नुकसान हो सकता है और AMCA एन की स्टेल्थ कोटिंग में क्रैक्स और डैमेज की प्रॉब्लम आम हो जाएगी, जिसके बाद AMCA एन ना तो एक स्टेल्थ फाइटर जेट रह पाएगा और ना ही इसे बनाने का कोई फायदा होगा और डेक लैंडिंग की वजह से इसमें बार बार सर्विसिंग और मेंटेनेंस की भी जरूरत पड़ेगी, जिसका मतलब ये होगा कि आधे से ज्यादा AMCA एन तो सर्विसिंग के लिए फैसिलिटी में खड़े रहेंगे। यानी कि अगर Indian Navy 100 AMCA को अक्वायर करती है तो उनमें से पिछहत्तर AMCA तो सर्विसिंग और मेंटेनेंस के लिए फैसिलिटी में खड़े रहेंगे और सिर्फ 25 AMCA ही एक्टिव रहेंगे और सर्विसिंग का जो चार्ज लगेगा वो अलग, जिसकी वजह से इंडियन एयरफोर्स को AMCA एन को ऑपरेट करने और उसे मेंटेन करने में काफ़ी ज़्यादा पैसे इन्वेस्ट करने पड़ेंगे और ये इंडियन एयरफोर्स को 20 से 30 परसेंट कॉस्टली पड़ेगा। और इन्हीं सभी नेगेटिव पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए ADA ने इंडियन एयरफोर्स के साथ मिलकर ये फैसला किया कि वो अभी फिलहाल के लिए AMCA एन पर काम ना करके TEDBF प्रोजेक्ट पर काम करेंगे, ताकि इंडियन एयरफोर्स की नीड को जल्द से जल्द पूरा किया जा सके और AMCA एन में जो प्रॉब्लम फिलहाल आ रही है उन्हें सॉल्व करने का टाइम भी मिल सके। इसके अलावा TEDBF को डिजाइन भी इस तरह से किया गया है कि जब ये लैंडिंग करेगा तो इसमें लैंडिंग गियर और स्टेल्थ कोटिंग की कोई दिक्कत फेस नहीं करनी पड़ेगी। हालांकि हम मानते हैं कि TEDBF फिफ्थ जनरेशन का फाइटर जेट नहीं होगा, लेकिन फिलहाल की ज़रूरतों को देखते हुए ये फोर पॉइंट फिफ्थ जनरेशन का फाइटर जेट भी इंडियन एयरफोर्स की कैपेबिलिटी पर खरा उतरेगा। इसके अलावा TEDBF प्रोग्राम अपने सेकंड फेज में एंटर कर चुका है, यानी कि TEDBF अपने डेवलपिंग स्टेज में आ चुका है, जबकि AMCA नेवल का अभी सिर्फ डिजाइन ही तैयार किया गया है, जिसमें अभी भी काफ़ी सारे चेंजेस करने होंगे। साथ ही इसे रोल आउट होने में भी कम से कम 10 से 15 साल लगने वाले हैं, जो कि एक काफ़ी लॉन्ग टाइम पीरियड है। और इन थ्योरी हम ये चीज़ जरूर कहेंगे कि Indian Navy की रिक्वायरमेंट को ध्यान में रखते हुए TEDBF के कंपैरिजन में फिलहाल AMCA नेवल एक अच्छा ऑप्शन नहीं है। वैसे इस सब के बारे में आपका क्या मानना है कमेंट करके ज़रूर बताना और जाने से पहले ASV Knowledge चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।